तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे story cop and the anthem by O Henry. Cop मतलब होता है दोस्तों पुलिस। तो कहानी को हम स्टार्ट करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप महाराष्ट्र बोर्ड से हैं तो मैं महाराष्ट्र बोर्ड के इंग्लिश लिटरेचर के सिलेबस को कवर कर रहा हूं। तो अगर आपको टाइम टू टाइम अपडेट्स चाहिए तो आप मेरे चैनल को Subscribe कर ले। तो चलिए अब कहानी को शुरू करते हैं। तो इस कहानी में एक सोफी नाम का इंसान है जिसका घर नहीं है, मतलब कि ये होमलेस है। तो अभी विंटर सीज़न चल रहा है, तो ये अभी एक पार्क में बैठ कर है एक बेंच के ऊपर। तो ये यहाँ पर बेंच के ऊपर बैठ कर सोचता है कि ठंड का मौसम आ गया है तो ये कैसे सरवाइव करेगा। इसके पास ना ही घर है, ना ही खाने को है और ना ही पीने को। तो अब ये सोफी सोचता है कि ये कुछ ऐसा बैड एक्टिविटी करेगा, मतलब कि ये कुछ ऐसा ख़राब काम करेगा जिससे कि पुलिस इसे पकड़ लेगी और इसे जेल में डाल देगी। वहाँ पर इसे खाना मिलेगा और पानी भी, यानी कि वहाँ पर उसे सभी ज़रूरतमंद चीज़ें मिलेगी। तो ये वहाँ पर अच्छे से अपने विंटर को सरवाइव कर लेगा। तो अब सोफ़ी इस काम में लग जाता है, मतलब कि सोफ़ी कुछ बुरा काम करने में लग जाता है ताकि पुलिस उसे पकड़ ले। सो सबसे पहला काम क्या करता है सोफ़ी, ये सोचता है ये एक बड़े से रेस्टोरेंट में जाएगा, यानी कि ये एक बहुत ही महंगे रेस्टोरेंट में जाएगा और वहाँ पर खाने के बाद कहेगा कि मेरे पास पैसे नहीं हैं बिल देने को। तो रेस्टोरेंट वाले पुलिस को बुलाकर इसे अरेस्ट करवा देंगे। तो ये सोचने के बाद सोफ़ी निकलता है यहाँ से इसी काम को करने, लेकिन ये काम पॉसिबल नहीं हो पाता है क्योंकि रेस्टोरेंट वाले सोफ़ी को निकाल देते हैं। अब रेस्टोरेंट वाले ने सोफ़ी को क्यों निकाला? क्योंकि दोस्तों इसने बहुत ही बेकार कपड़े पहने हुए हैं, तो रेस्टोरेंट वाले ने इसलिए सोफ़ी को निकाल दिया। अब दूसरा काम ये सोफ़ी सोचता है कि ये किसी शॉप के विंडो को, मतलब कि ये किसी दुकान के विंडो को तोड़ देगा जिससे कि इसे पुलिस गिरफ्तार कर लेगी। तो अब सोफ़ी को एक बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी मिलता है, उसे एक शॉप दिखाई देता है और उस शॉप में विंडो था और अच्छी बात ये थी कि वहाँ पर पुलिस भी था। तो सोफ़ी सोचता है कि ये बहुत ही अच्छा मौका है। तो अब ये पत्थर उठाता है और ये मारता है विंडो में। लेकिन यहाँ पर शॉकिंग वाली बात यह है कि जब सोफ़ी ने पत्थर उठाया और विंडो में मारा तब पुलिस ने सोफ़ी को पत्थर मारते हुए नहीं देखा और उसी वक्त वहाँ से एक इंसान दौड़ कर जाता है। तो पुलिस को लगता है कि ज़रूर इसी इंसान ने तोड़ा होगा विंडो, तभी ये यहाँ से दौड़ कर जा रहा है। तो पुलिस उस इंसान के पीछे लग जाता है और पुलिस ने यहाँ पर सोफ़ी को छोड़ दिया। कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि सोफ़ी विंडो तोड़ने के बाद वहीं पर खड़ा था, तो पुलिस को ये नहीं लगा कि इस बंदे ने तोड़ा होगा, क्योंकि अगर सोफ़ी विंडो को खुद से तोड़ता तो वहाँ पर नहीं रुकता। तो दोस्तों अब सोफ़ी फिर से ये सोचता है कि ये रेस्टोरेंट जाएगा और खाना खाने के बाद बिल पे नहीं करेगा। तो ये बिल्कुल ऐसा ही करता है और इस बार सोफ़ी को रेस्टोरेंट में एंट्री मिल जाता है। तो ये खाना खाने के बाद बिल पे नहीं करता, लेकिन यहाँ का जो वेटर है ना वो बहुत ही दयालु था और उसे इंटरेस्ट नहीं था सोफ़ी के ऊपर। तो यहाँ भी सोफ़ी बच गया। तो दोस्तों अब सोफ़ी सोचता है कि अब वो किसी लड़की को छेड़ेगा ताकि पुलिस उसे पकड़ ले।
तो अब एक जगह सोफ़ी देखता है कि पुलिस वालों के पास एक लड़की खड़ी है, यानी कि पुलिस वालों के बगल में एक लड़की खड़ी है। तो सोफ़ी अब आगे बढ़ता है उस लड़की को छेड़ने के लिए ताकि पुलिस उसे पकड़ ले। तो सोफ़ी जैसे ही आगे बढ़ता है उस लड़की को परेशान करने के लिए, तो वो जो लड़की है ना, वो खुद सोफ़ी के पास आ जाती है और उसे परेशान करने लगती है। मतलब कि ये लड़की सोफ़ी से अट्रैक्ट हो चुकी थी, इसलिए वो इसे परेशान करती है। और फिर सोफ़ी बच जाता है। अब सोफ़ी क्यों बचा? क्योंकि दोस्तों पुलिस वालों को खबर मिली थी कि येल, येल क्या है, ये एक यूनिवर्सिटी है। तो पुलिस वालों को खबर मिली थी कि इस यूनिवर्सिटी के बच्चे अभी पार्टी कर रहे हैं। तो पुलिस को लगा कि ये दोनों ज़रूर उसी यूनिवर्सिटी से होंगे। तो पुलिस वालों ने अब इन दोनों को ही छोड़ दिया और यहाँ भी सोफ़ी बच जाता है जेल जाने से। और अब नेक्स्ट अटेम्प्ट में सोफ़ी एक बंदे का अम्ब्रेला चोरी करता है, लेकिन यहाँ पर भी वो बच जाता है। अब यहाँ पर कैसे बचा? क्योंकि दोस्तों जिस बंदे का सोफ़ी ने अम्ब्रेला चोरी किया वो बंदा खुद ही चोर था। तो अब तक ये कहानी पढ़कर हमें समझ में आया कि सोफ़ी अपने मकसद में कामयाब नहीं हो पा रहा है। तो दोस्तों अब फाइनली थके हारे सोफ़ी एक चर्च के पास पहुंचता है और खड़े होकर ये चर्च को देखता है, क्योंकि ये चर्च बहुत ही खूबसूरत है। और इतने में ही यहाँ पर पुलिस आ जाती है और सोफ़ी को देखती है। जैसे ही पुलिस ने सोफ़ी को यहाँ पर देखा तो पुलिस सोफ़ी को अरेस्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पर बात यह आती है कि पुलिस ने सोफ़ी को अरेस्ट क्यों किया, क्योंकि दोस्तों सोफ़ी को यहाँ खूबसूरत चर्च के पास खड़े होने का अलाउंस नहीं था, यानी कि इस चर्च के पास ऐसे लोग खड़े नहीं हो सकते थे, तो इसलिए पुलिस ने इसे गिरफ्तार कर लिया। और इसी तरह इस सोफ़ी को तीन महीने की जेल हो जाती है और ये अपने मकसद में कामयाब हो जाता है। तो दोस्तों यहीं पर ये कहानी एंड होती है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये कहानी अच्छे से समझ में आ गया होगा। और हाँ दोस्तों, मेरे एक और चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप जाए और उस चैनल को भी Subscribe करें, क्योंकि वहाँ पर मैं स्टूडेंट से रिलेटेड वीडियोस बनाते रहता हूँ। तो अब आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो के साथ।